तो भाई आप लोगों ने बोला और लीजिए आ गए, क्या है, आ गए आ गए भाई। यहाँ पे हमारे पास में दो आ चुके हैं, 6 प्रो और एक है टॉमी ब्लैक और एक है टोटा सनी। ये गाइस यहाँ पे दोनों के दोनों हमारे पास में 6 प्रो ही है। दो डिवाइस है, दोनों ही अलग-अलग, अ, कलर के। गूगल के द्वारा अभी तक की सबसे बेस्ट पिक्सल सीरीज में ये फोन है। तो मैंने कहा कि भैया इसको लेकर के आना तो बनता ही है, और आईफोन भी पड़ा हुआ था ना 13 प्रो वाला, तो उसके साथ तो कंपेरिजन बनता है, और कंपेरिजन बनेगा तो व्यूज़ आएंगे, व्यूज़ आएंगे तो समझ जाओ, ठीक है। तो भाई इसीलिए हमने मंगा लिया, हमने कहा भैया लेकर के आते हैं और आप लोग को दिखाते हैं ये दोनों फोन। आज हम लोग करेंगे यहाँ पे iphone 13 pro के साथ में कंपैरिजन भी। तो चलिए शुरू करते हैं। तो जरा से यहाँ पे सेटअप वगैरह कर लें, उसके बाद दोबारा आते हैं, आपसे बताते हैं कि ये डिवाइस हमें कैसे लगे। तो चलिए फिलहाल के लिए यहाँ पे छोटी सी unboxing. तो भाई देखिए यहाँ पे फोन को यहाँ पे अनबॉक्स करते हैं, यहाँ पे सबसे ऊपर हमें दिखने को मिलता है बहुत ही बेहतरीन सा गूगल का पिक्सल डिवाइस। पीछे से बहुत ही औसम लगता है गाइस। साथ ही साथ में इसके अंदर आपको केवल type C to type C वाला यहाँ पे यूएसबी केबल देखने को मिलता है, और यहाँ पे टाइप सी से यूएसबी, अ, के लिए यहाँ पे कनेक्शन कनेक्टर मिलता है, और साथ ही साथ में यहाँ पे कुछ कपड़े लत्ते मिलते हैं, मतलब कुछ कागज पत्तर हैं, इनको हम पढ़ते नहीं हैं। तो गाइज यहाँ पे ये जो unboxing आपने अभी तक की देखी ना, वो unboxing थी मेरी थर्ड ऑफ नवंबर की, जब ये फोन मेरे पास में आया था। और भाई आज तारीख हो रही है 8 तारीख। इस बीच में हमने बहुत कुछ कर लिया इस फोन के साथ में, और इस फोन की, अ, जो जिस्ट है ना वो मुझे समझ में आ चुका है कि ये फोन एक्चुअल में कहाँ स्टैंड करता है। अगर हम देखें तो ये, ये यही फोन यूएस में आपको मिलता है एट डबल नाइन डॉलर्स में, ठीक है। और अगर हम बात कर लें आईफोन की, वो मिलता है ट्रिपल नाइन डॉलर्स में, लमसम में हंड्रेड डॉलर का अंतर है। तो अगर ये फोन India में आ जाए, जो कि चांसेस बहुत कम है, लेकिन अगर आ जाए तो क्या आप आईफोन या फिर आप बोले, अ, oneplus 9 pro 5g जो कि Snapdragon 888 के साथ में आता है, उसके ऊपर आप इस फोन को कंसिडर करना चाहिए कि नहीं, ये हम इस पर्टिकुलर वीडियो में हम आपसे बताएंगे। Because ये जो 4-5 दिन बीते हैं ना unboxing के बाद से, उसमें हमने यहाँ पे आईफोन के साथ में इसका कंपैरिजन कर चुके हैं और यहाँ पे oneplus 9 pro 5g के साथ में भी कंपैरिजन कर चुके हैं। अगर आप बोलेंगे तो मैं उसकी वीडियो आप लोगों को दे दूंगा, स्पीड टेस्ट वगैरह किया हमने। तो एक चीज बोलूंगा, I may not be the first to give this particular video but I could be the best. तो चलिए भैया इसी बेस्ट के साथ में यहाँ पे शुरू करते हैं। सबसे पहले Pixel 6 Pro की डिस्प्ले के साथ। तो भैया देखिए डिस्प्ले का तो कुछ ऐसा है कि आपकी डिस्प्ले में नीचे सब्सक्राइब बटन आ रहा होगा, तो सबसे पहले वो दबा लीजिए, और उसके बगल में एक बेल आ रही होगी तो उसको भी दबा, दबा लीजिएगा, क्योंकि ये सारी मेहनत तो उसी के लिए ना। तो भैया थोड़ा सा कर लेना, ठीक। इसके बाद में हम लोग अगर बता ले भैया, इसमें 6.7 इंच की ऑलेड डिस्प्ले देखने को मिलती है, बहुत ही ज़्यादा ब्राइट है। यहाँ पे कई लोग कहते हैं कि भैया one plus नौ, one, oneplus 9 pro 5g में 1300 निट्स की ब्राइटनेस है। तो भैया इन्होंने स्पेसिफिकली यहाँ पे कोई मेंशन तो नहीं किया कि कितने, कितने निट्स की ब्राइटनेस है, लेकिन अगर हम साइड बाय साइड अगर हम कंपेरिजन करेंगे वन प्लस की स्क्रीन की ब्राइटनेस का और इसकी जो ब्राइटनेस का, तो कई मामले में मुझे ये ज़्यादा ब्राइटर मुझे लगा। साथ ही साथ में, अ, भाई 512 PPI pixel density के साथ में आता है, कॉर्निंग गोरिल्ला ग्लास विक्टस का सपोर्ट है, और ना ही सिर्फ आगे बल्कि पीछे भी, मतलब जो बैक साइड है ना भाई, दोनों ही कलर थे हमारे पास में, बहुत ही ज़्यादा बेहतरीन लगते हैं और ये बिल्कुल भी स्मजेस वगैरह नहीं आपको लगते। ब्लैक ब्लैक कलर में हालांकि थोड़े बहुत स्मजेस आपको समझ में आ जाएंगे, लेकिन जो लेकिन जो व्हाइट और ये सनी वाला कलर है ना, इसमें आपको स्मजेस बिल्कुल भी नहीं समझ में आने वाले हैं। तो काफ़ी ज़्यादा बढ़िया सा इन्होंने डिज़ाइन बनाया हुआ है। यहाँ पे इन्होंने बोला है कि ये फ्रेम अलॉय फ्रेम है। और मैं इंटरेस्टिंग बात बताता हूँ, अभी आज ही आज मैंने यहाँ पढ़ा है कि यहाँ पे कई सारे यूजर्स ने कंप्लेन करी है कि यहाँ पे गूगल पिक्सल प्रो ना वो रैंडम तरीके से आपके कॉन्टैक्ट लिस्ट में कोई भी होगा तो उसको कॉल लगा दे रहे हैं अपने आप ही, ठीक है। तो ये एक्चुअल में फैक्ट है, काफ़ी लोगों ने इसको यार रिपोर्ट किया हुआ है और ये सिर्फ और सिर्फ हो रहा है जो गूगल असिस्टेंट है ना उसकी भाई करदानी है। तो ये होता है भैया एआई का यूज़ करने पे, कभी-कभी अगर वो पगला जाए तो ऐसा कुछ हो जाता है। लेकिन खैर हालांकि गूगल ने इसको एड्रेस किया है और ये बहुत ही जल्दी फिक्स भी हो जाएगा और बहुत ही लिमिटेड लोगों को ऐसी प्रॉब्लम्स आ रही थी, ठीक है। हमने यहाँ पे यहाँ पे आईफोन के साथ में भी साइड बाय साइड हमने कंपेरिजन किया हुआ है, वहाँ पे आप देखेंगे वहाँ पे आईफोन की डिस्प्ले ज़्यादा बेटर निकल के आती है। तो वन प्लस, आईफोन और गूगल Pixel 6 pro में तीनों में अगर आप कंपैरिजन करें तो बेस्ट स्क्रीन आपको निकल के आएगी इसकी, उसके बाद में आपको देखने को मिलेगी Pixel 6 pro की, उसके बाद में देखने को मिलेगी वन प्लस की। तो ये चीज़ तो है, तो मतलब अपनी प्राइस को एटलीस्ट वो जस्टिफाई कर रहा है हमारा गूगल Pixel 6 pro. इसके साथ ही साथ में भाई यहाँ पे गेमिंग वगैरह करते तो टच सैम्पलिंग रेट भी बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होता है काफ़ी सारे लोगों के लिए। ऑब्वियसली बात है भाई, अगर आप गूगल Pixel 6 pro लेंगे तो गेमिंग करेंगे, पबजी खेलेंगे, तो पबजी कैसा चलता है वो मैं लेटर ऑन वीडियो में बताऊंगा जब मैं इसका परफॉर्मेंस पार्ट कवर करूंगा। लेकिन क्योंकि यहाँ पे डिस्प्ले हम लोग यूज हम लोग यहाँ पे बात कर रहे हैं तो यहाँ पे टच सैम्पलिंग रेट की बात कर लेते हैं। तो टच सैम्पलिंग रेट में यहाँ पे आपको 300 से लेकर के 350 टच सैम्पलिंग रेट यहाँ पे देखने को मिल जा रहा था, 300 से 350 हर्ट्ज का। इसके साथ ही साथ में इसमें बहुत ही बढ़िया यहाँ पे एंड्रॉइड 12 के काफ़ी सारे फीचर्स भी दिए हुए हैं। कुछ लोग बोल रहे थे कि भाई ये जो लाइव ट्रांसक्राइब का वाला है काफ़ी ज़्यादा बढ़िया है, मतलब अगर आप हिंदी जो लैंग्वेज में कुछ आप यहाँ पे टाइप करना चाहते हैं बस आप बोलिए तो भी टाइप हो जाए। लेकिन मैं आप लोगों को एक इंटरेस्टिंग चीज़ बताता हूँ, मैं जब यहाँ पे अपनी वीडियो का डिस्क्रिप्शन लिख रहा होता हूँ ना तो मैं टाइप नहीं करता हूँ, मैं यहाँ पे बोलता हूँ। फोन से मैं अपनी वीडियो अपलोड करता हूँ और यहाँ पे केवल जो गूगल का कीबोर्ड होता है ना उसमें मैं यहाँ पे टॉक वाला बटन दबाता हूँ और वहाँ सिंपली मैं बोलता हूँ और वो वहाँ पे टाइप कर देता है। तो that is not a very big deal. यहाँ पे आपको इनके जो गूगल का कीबोर्ड है उसमें भी ये फीचर देखने को मिल जाता है, तो इसीलिए। इसके बाद में एंड्रॉयड 12 के और भी बहुत सारे फीचर्स है, खासकर यहाँ पे जो इन्होंने टाइटन की सिक्योरिटी दिया हुआ है उसमें भी काफ़ी ज़्यादा बढ़िया। आपने ना सुना यार होगा कि गूगल की टाइटन की एक की आती है, अगर आपका यूट्यूब का चैनल है या फिर अगर आपकी कोई बहुत ही इंपॉर्टेंट जीमेल की आईडी जिसको आप चाहते हैं कि हैक ना हो, तो इन चिप्स का आप यूज़ कर आप सकते हैं और ये इन्हीं चिप के माध्यम से ये एक्चुअल में एक पासवर्ड का वर्क करती है। तो वैसा ही इन्होंने कुछ यहाँ पे सिक्योरिटी यूज़ करी हुई है अपने फ़ोन में। तो मैं बहुत ज़्यादा इसके ना में गया, डिटेल में गया नहीं, बस एक आप ये समझ आप लीजिए, जैसे सैमसंग में नॉक्स आपको देखने को मिलता है वैसे इसमें भी गूगल की टाइटन की सिक्योरिटी दिया हुआ है जिससे कि आपका फ़ोन हैक नहीं होगा, ठीक। इसके साथ ही साथ में गाइस एक चीज़ और बताना चाहूँगा कि इसका आ, इसका भाई फिंगरप्रिंट, मैं परेशान हो चुका हूँ। मैंने अपना ये अंगूठा ये अंगूठा ही सही, पढ़े पढ़े लिखे हैं लेकिन फ़ोन में लगाना पड़ता है वही भाई। तो यहाँ पे ये अंगूठा हमने एक बार सेट किया था, तब काफ़ी बार यहाँ पे मिस कर जा रहा था। फिर मैंने कहा चलो एक बार और सेट कर देते, दो बार सेट या रहेगा तो खोलने में आसानी होगी। लेकिन भाई दो बार नहीं बल्कि तीन बार हमने यहाँ पे सेट किया, उसके बाद भी यहाँ पे कई दफ़ा यहाँ पे मिस हो मिस हो जा रहा था और मुझे नहीं पता कि ऐसा क्यों हो रहा था, पर हो रहा था। तो मैंने कहा आपको बताऊं, ये भाई थोड़ा सा ठीक जो करो, यहाँ पे अंगूठा लगाओ फिर खुले ना, देखो थोड़ा सा लेट चलता है लेकिन यार कम से कम एक बार में ले तो ले, अब बार बार उसको लगाते रहो खुलता ही नहीं है तो फिर गुस्सा आती है। ठीक है, इतना महंगा फ़ोन दे रहे हो फिर भी ये चीज़ आप प्लीज़ एड्रेस कर लो तो बहुत ही बढ़िया होगी। हालांकि मुझे पता है कि इतने बड़े चैनल नहीं है कि कोई कोई दिखेगा, लेकिन अगर बाय the way खुदा ना खास्ता किसी ने देख लिया तो डेफिनेटली आप, आप इसको एड्रेस करिएगा, अंगूठा नहीं लेता मेरा। ठीक, अच्छा गाइस, अब हम लोग जरा प्रोसेसर की बात कर लेते हैं। तो प्रोसेसर इन्होंने गूगल ने खुद का ही यूज़ किया है, गूगल का टेंसर चिप है और ये पहली बार ऐसा प्रोसेसर लेकर के आए। इससे पहले ये लोग स्नैपड्रैगन के प्रोसेसर यूज़ कर लिया करते थे, लेकिन इस बार इन्होंने खुद के लिए ही यहाँ पे अलग से अलग से यहाँ पे प्रोसेसर जो है बनाया है, जिसकी वजह से परफॉर्मेंस लेवल काफ़ी नेक्स्ट लेवल की चली गई है। एक्चुअल में इन्होंने क्या सोचा कि भाई जो आईफोन्स वगैरह होते हैं ना, वो भाई अपने ही प्रोसेसर लेकर के आते हैं बायो, बायोनिक वाले, और अपने सॉफ्टवेयर के हिसाब से ये लोग ऑप्टिमाइज करते हैं। तो गूगल ने बोला हम भी ऐसे ही काम करेंगे, ठीक है, क्योंकि क्या होता है ना, एक बार जो सक्सेसफुल पाथ बनाया देता है उसको फॉलो करने में कोई बुराई नहीं है। तो मैं समझता हूँ कि काफ़ी अच्छा काम इन्होंने किया है। और ये वाला जो प्रोसेसर है वो एक्चुअल में देखा जाए तो काफ़ी ज़्यादा पावरफुल है। यहाँ पे कॉर्टेक्स एक्स वन वाला प्रोसेसर मतलब कोर इन्होंने यूज़ किया है जो कि टू पॉइंट एट गीगाहर्ट्ज़ पे क्लॉक्ड है, और ये कोर यूज़ किए हैं दो। बस इन्होंने क्या किया कि कॉर्टेक्स ए सेवेंटी एट ना यूज करके कॉर्टेक्स ए सेवेंटी सिक्स यूज किया हुआ है, जो कि स्नैपड्रैगन ट्रिपल एट में नहीं यूज किया है, उसके अंदर कॉर्टेक्स ए सेवेंटी एट यूज, यूज जो है किया था। तो काफी लोग बोलेंगे परफॉर्मेंस पे अंतर पड़ेगा, लेकिन गाइस परफॉर्मेंस पे अंतर पड़ेगा, लेकिन कितना जो पड़ेगा कि बिकॉज जो पीक वाली परफॉर्मेंस है वो तो आपकी कॉर्टेक्स एक्स वन से ही आती है, ठीक है, और जो बीच वाली आती है ना वो कॉर्टेक्स ए सेवेंटी सिक्स की, सेवेंटी एट की जगह सेवेंटी सिक्स से आएगी, लेकिन जो इनका जो लोअर वाला जो कोर है ना वो भाई सेम है, कॉर्टेक्स ए फिफ्टी फाइव, वही आपके स्नैपड्रैगन ट्रिपल एट में भी यूज हुआ है, वही ये भी यूज हुआ है। तो नॉर्मल जब आप जब आप यूज कर रहे होंगे फोन को तो कॉर्टेक्स ए फिफ्टी फाइव पे चलेगा। जब आप कोई एक्सटेंसिव जहां पे पावर चाहिए होगी वहां पे वो यूज करेगा कॉर्टेक्स एक्स वन का, जो कि मुझे लगता है कि काफी दिमाग का काम किया, बिकॉज हमने काफी बार देखा है कि यहाँ पे स्नैपड्रैगन ट्रिपल एट ना काफी हीट करता था। तो मतलब गूगल ने सोचा कि भैया कंट्रोल करना चाहिए, कंट्रोल कंट्रोल, तो भाई कंट्रोल किया इन्होंने, और इसको इसको भाई करने पे ना काफी अच्छे जो रिजल्ट्स आए हैं। अगर आप देखें तो इन्होंने एआई काफी अच्छा इन्होंने किया हुआ है, और बैटरी का जो ऑप्टिमाइजेशन है वो भी जो है काफी ज्यादा बढ़िया हुआ है। लेकिन अब आप लोग बोलेंगे कि अच्छा इसको परफॉर्मेंस में अगर आप कंपेयर करेंगे आईफोन के साथ में, या फिर आप oneplus nine pro five G जो कि स्नैपड्रैगन ट्रिपल एट के साथ में आता है, तो उसके साथ में कैसा रहेगा। देखिए अगर मैं केवल बेंचमार्क की बात करूं, हालांकि मैं अब उतना बिलीव नहीं करता हूं बेंच बेंचमार्क पे, लेकिन अगर आप बेंचमार्क पे ही अगर आप रहना चाहते हैं तो ये फोन मैंने एक बार टेस्ट किया है तो six lakhs ninety eight thousand three hundred forty one पे टच किया है। हालांकि ये लोग क्लेम करते हैं कि सात लाख के आसपास ये टच कर सकता है, लेकिन मेरा इतना ही जो गया था, और सबसे कम मुझे मिला है फाइव लाख नाइन्टी थाउजेंड के आसपास में। और आ, मैं गूगल pixel 6 pro की बात कर रहा हूँ। और वही अगर हम स्नैपड्रैगन ट्रिपल एट की बात कर लें तो भाई वो सात लाख के ऊपर ही आता है जब भी मैंने उसको चेक किया है, मैं केवल एन टू बेंचमार्क की बात कर रहा हूँ। और अगर हम इसकी आईफोन की बात कर लें तो वो भी भाई सात लाख के ऊपर ही रहता है। अगर आप लोग सोचेंगे कि यहाँ पे बेंचमार्क में गूगल pixel 6 pro कम जो आया है तो परफॉर्मेंस में कम होगा, तो बिल्कुल नहीं। मैंने जैसे ऑप्टिमाइजेशन की बात की थी, अगर इसका बूट टेस्ट कंपेरिजन करें आईफोन के साथ में या फिर oneplus nine pro five G के साथ में, तो आप देख जो सकते हैं कि बूट टेस्ट में हर बार हर बार हर बार यहाँ पे गूगल pixel 6 pro ही यहाँ पे विनर निकल के आया है। ठीक, तो ये एक चीज़ था। उसके बाद में हीट, हीट के मामले में भी भाई काफ़ी बढ़िया यहाँ पे कंट्रोल करता है। अगर आप देखें तो वन प्लस नॉट जो sorry oneplus nine pro five G heat होता है, लेकिन ये उतना हीट नहीं होगा। ठीक, साथ ही साथ में पबजी की बात करें तो पबजी में अब क्योंकि परफॉर्मेंस की बात करें तो पबजी की करनी पड़ेगी। अगर आप लोग बोले तो मैं इसका pubg test मैंने किया हुआ है, मैं लेकर के आ जाऊंगा। लेकिन भाई पबजी में ना इसके अंदर एक ही प्रॉब्लम है कि यहाँ पे स्मूथ और एक्सट्रीम का ही सपोर्ट देखने को मिलता है। एचडीआर में एक्सट्रीम नहीं मिलेगा, एचडीआर में अल्ट्रा ही मिलेगा, या तो हीट को कंट्रोल करने के लिए। लेकिन मुझे लगता है कि अगर ये लोग चाहें तो पबजी के साथ में ये लोग कुछ अगर India में लेकर के आते तो डेफिनेटली इनको करना पड़ेगा, because India में तो पबजी के दीवाने सब लोग, ठीक है। तो इसलिए भाई यहाँ पे अभी स्मूथ और एक्सट्रीम चलता है। मैंने स्मूथ और एक्सट्रीम मैंने खेला है और आ, मुझे उसमें जो परफॉर्मेंस मिली है वो लाजवाब मिली है। मैंने इनका आ, अच्छा हाँ, इसमें जब आप पबजी वगैरह खेलेंगे ना तो एक तो लाइव आप यहाँ पे एफपीएस रिकॉर्ड करा सकते हैं, देख आप सकते हैं। साथ ही साथ में यहाँ के पे अगर आप चाहें तो उसी के अंदर ही आपको लाइव जाने का भी ऑप्शन मिलता है यूट्यूब पे, तो जो यूट्यूबर्स हैं उनके लिए भी काफ़ी ज़्यादा अच्छा है। ठीक, इसके साथ ही साथ में रिकॉर्डिंग का तो ऑप्शन मिलता ही है। तो मैंने with recording and without recording मैंने दोनों ही रिकॉर्ड किया है ताकि आपको पता चले कि ये एफपीएस कितना देता है, बिकॉज रिकॉर्डिंग करते हैं ना तो वहाँ पर थोड़ा सा एफपीएस घटने के चांसेस रहते हैं। तो मैंने कहा कि चलो आप लोग ले करके दिया, मैं आपको ना दिखा दूंगा। तो वो है, अगर आप बोलेंगे तो मैं डेफिनेटली लेकर के आ जाऊंगा। तो भैया इसके बाद में ये सब तो बात हो गई, तो अब बात करते हैं कैमरे की। लेकिन लेकिन कैमरे से पहले बैटरी की बात। बैटरी मैंने बता दी five thousand three M H की बैटरी है। और एक चीज़ बहुत अच्छी लगी, मैंने आईफोन मैंने चार्ज किया उसी से, बिकॉज आईफोन के जो अडेप्टर होता है ना उसमें आजकल वो टाइप टाइप सी वाला आ रहा है, तो गूगल पिक्सल में लगाया, उसमें रिवर्स चार्जिंग का सपोर्ट है, तो मैंने आईफोन भी चार्ज किया उससे। तो <laughs> ये चीज़ें हैं, गूगल से हम लोग, गूगल पिक्सल से हम लोग आईफोन भी चार्ज कर सकते हैं। तो ये एक अच्छी बात मुझे लगी। लेकिन इसके बाद में जरा कैमरे पे आ जाता हूँ, तो कैमरे के बारे में आपको बताता हूँ। इसके अंदर 50 मेगापिक्सल का wide angle laser auto focus के साथ में इनका मेन सेंसर मिलता है रियर में, जो कि OIS को सपोर्ट करता है। साथ ही साथ में दूसरा इनका यहाँ पे टेलीफोटो लेंस है 48 मेगापिक्सल का, वो भी OIS को सपोर्ट करता है। उसके बाद में 12 मेगापिक्सल का एक अल्ट्रा वाइड सेंसर देखने को मिलता है। और अगर फ्रंट की बात कर लें तो 11.1 मेगापिक्सल की फ्रंट सेल्फी है। तो अब अच्छा कैमरा फिर कैसा होगा? अच्छा कैमरे में आता हूँ, उससे पहले बता दूँ इसमें स्टीरियो स्पीकर्स भी आते हैं जो कि काफ़ी ज़्यादा लाउड है। One plus nine pro five G की तरह ही लाउड आपको देखने को मिलेंगे। लेकिन इसके बाद अगर मैं कैमरे की बात कर ही रहा था ना, तो कैमरे में सबसे पहले तो आपको बता, मैं आपको बता दूं बहुत ही भर भर के फीचर्स जो है ना दिए हुए। काफ़ी सारे लोगों की आपने गूगल pixel 6 pro की वीडियो देखी होगी जिसमें उन्होंने बताया होगा कि भैया जो इसमें बीच में कोई बंदा बंदा अगर आ जाता है ना तो उसको आप हटा भी जो सकते हैं। ये सारे आपको सॉफ्टवेयर में, सॉफ्टवेयर एडिटिंग से आप कर सकते हैं। हालांकि ये बहुत ज़्यादा ओरिजिनल नहीं लगता कभी-कभी, लेकिन फिर भी ये वर्क करता है। और भी फीचर्स आ जाते हैं जैसे कि panorama, photo spheres, lens, lens वगैरह करेंगे ना तो जो बैकग्राउंड में जो लाइटनिंग इफेक्ट होता है ना वो सब भी आपको देखने को मिलेगा। तो मैंने फोटो, फोटो स्पेयर्स वाली एक मैंने फोटो ली थी भाई, बहुत ही ज़बरदस्त आई है। मतलब आपको मल्टीपल फोटोज क्लिक जो करनी होती है जहां जहां वो, वो पॉइंटर जाता है, और उससे आप एक लॉन्ग फोटो जनरेट कर पाएंगे। मतलब अगर आपको वाइड एंगल सेंसर में पूरा कैप्चर नहीं अगर हो रहा है तो आप ऐसे करके ले आप सकते हैं ये वाली फोटो में। कहीं पर भी आपको ऐसा बिल्कुल नहीं लगा होगा कि यहाँ पे मल्टीपल फोटोज को एक साथ में गूगल ने अटैच कर दिया है। तो ये काफ़ी ज़्यादा मुझे अच्छी चीज़ लगी, ठीक। इसके साथ ही साथ में गाइस यहाँ पे इन्होंने जो जूम दिया है ना, जूम भाई बहुत ही बढ़िया क्वालिटी है। मैंने कंपैरिजन किया था इसके जूम के साथ में और गूगल पिक्सल के जूम के साथ में। यहाँ पे गूगल में यहाँ पे आपको टू एक्स मिलता है, फोर एक्स मिलता है और उसके बाद में उसका मैक्सिमम जाता है ट्वेंटी एक्स तक की, और इसका भाई यहाँ पे नाइन एक्स तक की में जो है ना देते हैं ये लोग। और अगर हम इसके बाद में बात कर लेते हैं इसके नॉर्मल सेल्फी कैमरा की, तो selfie camera is not as great as this for sure. यहाँ पे मैंने बहुत बार मैंने सेल्फीज वगैरह ली हैं, फोटोज वगैरह फोटोज वगैरह ली हैं। अगर आपके वहाँ लाइटनिंग की प्रॉब्लम नहीं है तब तो काफ़ी अच्छी फोटोज़ आएंगी या फिर ना वीडियोज़ आएंगी, लेकिन अगर लाइटनिंग की इश्यूज़ हैं तो भाई दिक्कत होती है। यहाँ पे आप सैम्पल्स में देख आप सकते हैं, काफ़ी दिक्कत मुझे यहाँ पे देखने को मिली कैमरा के सैम्पल्स में, खासकर फ्रंट सेल्फी में। रियर में तो भाई मैं एकदम दीवाना हो गया हूँ इसके। सेल्फी में थोड़ा सा और इंप्रूवमेंट की ज़रूरत है, फ्रंट में थोड़ा सा इनको यहाँ पे बेटर करना चाहिए था, लेकिन फ़ोन इतना स्लीक है ना और इतना बेहतरीन डिज़ाइंड है कि मैं इसमें कोई शिकायत नहीं कर कर मैं सकता। इवन आपका oneplus nine pro five G भी इतना ज़्यादा सुंदर और बेहतरीन नहीं लगता जितना कि ये गूगल pixel 6 pro लगता है गाइस। और आईफोन को तो भैया ये तो <laughs> टिकिया है साबुन की, <laughs> आप इसको देखिए आप सकते हैं। गूगल pixel 6 pro जो है काफ़ी स्लिम लगता है। तो गाइस यही था, अगर वीडियो पसंद आई आपको तो थोड़ा सपोर्ट करो यार, और यहाँ पे इस वीडियो को लाइक करो, शेयर जो करो, चैनल पे नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करो, बेल आइकन को हिट कर लो, और अगर हिट करके रखा है तो दोबारा एक बार अनहिट करके दोबारा से हिट करके एक बार चेक इन कर लो, बिकॉज बहुत सारी वीडियोस आने वाली हैं आप लोगों के लिए। तो this was all, I hope you like this video, thank you.